रुख करते हैं अगली खबर की तरफ। पतंजलि आयुर्वेद पर मद्रास हाई कोर्ट ने लगाया 10 लाख का फाइन, कहा जनता में कोरोना के डर का फायदा उठा रही कंपनी। जी हां दोस्तों, योग गुरु baba ramdev ने कंपनी पतंजलि की ओर से Coronil ब्रांड का इस्तेमाल किए जाने पर मद्रास हाई कोर्ट ने 10 लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। इसके साथ ही हाई कोर्ट ने Coronil शब्द का इस्तेमाल बंद करने का आदेश भी दिया है। दरअसल पतंजलि आयुर्वेद ने पिछले दिनों कोरोना की दवा लॉन्च करने का दावा किया था, जिसका नाम Coronil था, लेकिन सरकार से इसे मंजूरी नहीं मिली और अब पतंजलि अपने इम्यूनिटी बूस्टर उत्पादों को इसी नाम से बेच रही है। चेन्नई स्थित कंपनी अरूद्रा इंजीनियरिंग प्राइवेट लिमिटेड के पक्ष में आदेश देते हुए कोर्ट ने कहा कि पतंजलि को अपने उत्पाद बेचने से पहले ट्रेडमार्क्स रजिस्ट्री में जाकर देखना चाहिए कि यह ट्रेडमार्क रजिस्टर्ड है या नहीं। पिछले महीने चेन्नई की कंपनी ने मद्रास हाईकोर्ट में याचिका दाखिल कर कहा था कि उसने Coronil बानवे बी नाम से ट्रेडमार्क 2027 तक के लिए रजिस्टर्ड करा रखा है। कंपनी ने जून उन्नीस सौ तिरानवे में यह ट्रेडमार्क लिया था। मामले की सुनवाई करते हुए जस्टिस सीवी कार्तिकेयन ने कहा, बचाव पक्ष ने खुद इस कानूनी प्रक्रिया को मोल लेने का काम किया है। वह आसानी से चेक कर सकती थी कि Coronil एक रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क है। जस्टिस कार्तिकेयन ने कहा कि पतंजलि को यह समझना चाहिए कि व्यापार में कोई समानता जैसी चीज़ नहीं होती। यदि उन्होंने यह चेक नहीं किया कि इस नाम से पहले ही कोई ट्रेडमार्क है तो यह उनकी गलती है। पतंजलि की ओर से कोर्ट में जानकारी न होने का तर्क दिया न ना होने का तर्क नहीं दिया जा सकता। मद्रास हाईकोर्ट ने फैसला सुनाते हुए, हुए यह कहा कि लोगों में कोरोना वायरस के संक्रमण के डर का पतंजलि फायदा उठाने की कोशिश कर रही है। कोर्ट ने कहा, आम लोगों में डर का फायदा उठाते हुए पतंजलि कोरोना वायरस की दवा की बात कर रही है। कोर्ट ने कहा कि पतंजलि की ओर से बेची जा रही Coronil दवा सिर्फ खांसी, सर्दी और बुखार के लिए कारगर है। ऐसे में इस मुश्किल समय में गुमनाम होकर काम करने वाले संगठनों को पतंजलि की ओर से जुर्माना दिया जाना चाहिए। कोर्ट ने पतंजलि आयुर्वेद को आदेश दिया है कि वह चेन्नई स्थित अदयार कैंसर इंस्टीट्यूट और government yoga and naturopathy medical college and hospital को पाँच पाँच लाख रुपए अदा करे।